इधर भी देख सकते हैं कि फिश है प्लस जो है पीछे भी देख सकते हैं कि यहां भी मशली को रखा गया है और सारा कटिंग वेटिंग यहीं पर होता है प्लस मशली का स्टॉक देखे कितने क्वांटिटी में मशली यहां लाया गया है और यह मशली जो आप देख रहे हैं य ये मतलब अईसे ही आपको मिलने वाला भी नहीं से लाने के लिए कितने बज़ जाते हैं चार बज़ शुबा तीन बज़े तीन बज़ लोग निकल जाते हैं घर से और चार बज़े घंटी पड़ता है मंडी में और हम लोग पहले से माल छाट लेते हैं जो माल दर्भंगा व हमारे यह जो होता है उद्रवंगा का यह होता है लेकिन हम अपने फिर्फार करते हैं ना रेट को इसमें 700 तक का रेट होता है और यह जो भी लाया हुआ यह 800 रुपे किलो का लाया हुआ तो आप देख चुके हैं मिर्चो होटल का आज के इस वीडियो में दिखाने वाले हैं मचली और मचली भी कोई यहां मामूली क्वांटिटी में नहीं बनता है और देख सकते हैं तुरंट अभी सारा मचली का स्टॉक हो आया है और इस तडीके का सीन आपको और किसी भी पटना के शॉब में देखने को नहीं मिलेगा इतना यादा फ्रेश फिश जो है वो यहां आता है अच्छे लेगर इसके में डाले हैं देख सकते हैं कि फिष है प्लस पीछे भी देख सकते हैं यहां भी मख्ली को रखा गया है सादा कटिंग बेटिंग यहीं पर होता है आन पुकाई है। मचली के साँष्ञ sz quienes यहां जिंगा भी मिलता है। जंगा कहा वाला रहता है। और धी जंगां हवरा का जंगा है और घाने में अलगE टेस्ट आए यह रानीपुर का जंगा है खाने पyalही को पता चलेगर्गा इसका टेस्ट हैमत यह खाने के लिए शुबह मुखना पढ़ता है एक आपको 10 वजे आना पड़ेगा और यह लगबग आपको एक देर बज़े तक मिल जाएगा बहुत लिमिटेड कॉइंटिटी में होता है यह लिमिटेड कॉइंटी में आता है और भी तरह का जिंगा आता है लेकिन इसका लीमिटेड हराता है टेस्ट भी अलग रहता हो गपड़ानिव से माला था लेते हैं मलोग चार बजे में मन्डी में अप जा के खुँझ से सलेक्ट करते हैं जो पीसिस है और उसको फिर बाद में तो अलवाटे हैं उसमें आपको दर्भंगा से भी आता है फिल्सा से भी आता है पड़िस्रम करना पड़ता है मचली के लिए करना नहीं पड़ता है यह कस्टमर का प्यार है जो हम उसके लिए दौरते हैं हर रोज सालों भर दिन सुबा के तीन बज़े एकदम एकदम कभी भी आप हम से आईएगा तीन बज़े बोर में मंडी में बेट हो जाएगा कहां पहले मंडी यह बजार समीती में रेट क्या होता है यह आपको इसमें 400 से लेके 800 तक का रेट होता है और यह जो भी लाया हुआ यह 800 रुपे किलो का लाया हुआ है यह सब से प्रीमियम कॉलिटी का है और हम अपने जितने भी लुएल कॉस्टमर है जो हम से दिल से सम्बंद रखते हम उनको खिलाते हैं सब मशली केतना आता है टोटल 40 किलो आज के डेट में से आने क लिए 50 किलो भी आता है 60 किलो भी आता है 16 मार्केट के हिसाब से 40 ₹ हमारा खबत पड़ होड़ा है लेकिन हम अपने हम अपनी बात करते हैं ना मैं कोई बर्ड लगा के बैसता हूं ना कोकी बैन लगा कर डंमे पर भेंटता हूं ना किसी बोर्ड के 40 कीलो मशली बेच कर दो पर को इदर देख सकते हैं कि यह सब से पहले जो जहिंगा लाया गया है उसके लिए माशाधे को निकाला जा रहा है एक कोई प्रेसे नेगों लोग रेडी पिर भी नहीं मिलता है मैंने सब लोग को चाहता है तो अच्छा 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 दुकंदारी है तो हर कोई तो 800 रुपर का खड़ीते भी नहीं होंगे नहीं जो बेचने वाले जो खुद्रा बेवताई है जो रोट पर लगा के बैसते हैं उनके ल मचली फ्राई के लिए या मसाला निकाल जा रहा है यह हो गया 40 किलो मचली को अदरक ही परता है मचली में वैसे भी लोग अधरक यूज नहीं करने है也是 यह हो गया 40 किलो मचली का हो मचली मचली वो तैयार इधर जो है जहिंगा बनने का तयारी स्टार्ट हो चुका है ये गया उपर से अद्रक थोड़ा सा गया ब्राउन ओनियन नेक्स्ट ये जो है ये गया नमक जाएगा सरसो के तेल में थोड़ा सा तेज पत्ता और प्याज उपर से जाएगा थोड़ा सा लहसन बाकी जो सारा मस जाला अब तेल में उपर से जाता है कि अब यह दही अच्छा दही डालते है उसमें अच्छा अच्छा ये गया है थोड़ा सा जिंगा के उपर ये देख सकते हैं दही ये गया अब साड़ा जिंगा जो था वो तेल में तो ये जो है ये मीठे पानी वाला जिंगा है तोड़ा साब गोलकी और यह प्मसाला खुलाष घर है तेक्ग है श्टिक करें प्राउन कर रहे हैं कैसे पीछ रहे हैं उसमें दिखाएं जा रहा है प्याज को इस तरीके से कुकर बें गला लेते हैं अच्छे से और उसके बाद इस गाज को पुराशा डाला गया उपर से जहींगा हो चुका है तो भी लखी कस्टमर होंगे जो पहले आएंगे उन्हें य हो चुका है अक्छे से वाश कर लिए और इधर जो है अब मसाला था नीचे उपर से यह मचली को डाल दिया गये इस तरीके से सारा मसाला है मचली में मिक्स होगा सब लसुन मिर्चाई हल्दी सब ड़ गया इसलब फरे होगा जैस्सेट्र अच्छर आएगा इसको रखाग क अब होगा देदा पूरा चुका है मचली और ग्रेवी मचली को अल्रेडिन तयार है तो जैसा जैसे आडर आए गधा दूसरा प्राइगा और निकाल है रहते हैं पूरा का फूरा का पूरा दूचालिस किलो मचली वह एक साथ यहां प्राइग नहीं होता है बटे या मश्य रैडियो चुका है कि तो कस्टमर लोगा आया मश्टि के लिए बढ़ी के लिए मश्ली दे रहा है त्यार यगया तो जीना था वो तयार हो चुका है और क्या रेट होता है इसका यह जो है यह हो गया जिंगा रेट की बाद करें तो यह है एक सो साट रुपय का क्वांटिटी आपको इतना नहीं मिलेगा ज्याजा मिलता है छे साथ पीस के यह जो है और यह एक सो ठीक रुपए में तीन पीस दिया जाता है इस साइस का नहीं होगा तीन पीस आपको 130 रुपर में दिया जाएगा विट चावल लगते हैं तो साथ 170 बतायते हैं चावल और मशली करें चावल भी थोड़ा ज्यादा होता है नो थोड़ा कम लिये हैं सबसे पहले यह ड्राई करते हैं प्राउन को पहले यह को लगता है यह अधरा किया लेए यह अधर उनको बोले उते हैं और राई करते हैं यह ज़रूरा के एक इस मशली को कि कि शीकट कई छाध कि स्वाथ जो है वह मसाले साथ है मच्छी सब्सकें में जो मेजर रोल का किर मच्छी का वूछीक्र दलाए उपिक्टटां इस फ्रेशनस और यह आदेडिवा कहार हैं यह सब अधे के पर आफिकशै करने किम्हाध представalah beide सुबा के तीन बजे से उटके जाते हैं मशली को लाते हैं तब जाकि यह quality फ्रेश्नेस मिल बाता है और बता है दरभंगा वाला मशली और अब ताया ताया मशली और स्वाध इस्का आ रहा है एक बाइड लेते हैं, उसके बाद चले, इतमेनाश यह है, तो मचली चावल का भोज है, इसा खाते हैं, तर भंगिया मचली चावल, तो खाते हैं, इन्जॉाइब करते हैं, कॉमेंट किजिए आप बताइए आप वीडियो इंज्वाइए किये कि नहीं और अगर इंज्वाइए किया तो आईए लोकेशन बता चुके हैं आके यहां खाईए और अपना एक्सपिलेंट बताईए थेंग्यू सेंग्यू सेंग्यू